ठंड बढ़ते ही जिले में बेखौफ चोड़ों का आतंक इस कदर बढ़ गया है। ठंड का फाइदा उठाते हुए बेखौफ चोड़ों ने बीती राच मिछनपूरा थानाच्षेत्र के रामबाग नुनफर मुहले के दो घरों का तारा काट कर तीन बाइक की चोड़ी कर है और एक बाइक की चोड़ी का प्रयास किया लेकिन उसमें विफल हो गए। दरसल रविवार की अहले शुवर नुनफर मुहले की रहने वाली शिव कुमार देवी जब अपने घर का दरवाजा खोलने को निकली तो देखा दरवाजा खोला हुआ है और घर के अंदर रखा दो बाइक गायब है उसके बाद हला मचाया तो बगल में रहने वाले सुनिल कुमार अपने घर से बाहर निकले तो देखा उनकी भी घर से गायब थी जिसके बाद से मुहले में हर कंब मच गया हर कंब मचते ही पता चला कि एक और परोसी के बाइक की चोड़ी का प्रयास कि घटना के सूचना पर पहुंची मिठनपूरा थाना की पुलिस ने पास में लगे सिसी टीवी के फुटेज की आधार पर चोड़ो की तलास में चानवीन में जुट गई है करीब 6 बजे में तेखें कि मतलब कि गेट खुबा हुआ है आगारी बरुंडा पर नहीं है दुगो तब हम उठाये अपना है सब के गरेब। से km गारी लगा पर नह हो यहा वो यह उठा तो देखा कि गारी नहीं है, दूब गारी लगा हुआ था के पहले से? हाँ, गेट मतलब को ठाया हुआ था अचे रात में उको बंद किय थे कि नहीं है? हाँ, ताला लगा हुआ था, नौए बजे गेट बटाला लग जाता है मुझे 알क. मरजे भाजे के घट हुआ और मार देखा करने है helps outside माकिया था, ताला लगा जाता हुआ नहीं हुआ था याप amad यहां बाहा से भी रोट पर से गाइब हुआ है यहां कि हमको चल गिया मगर गारी दूगो इसे चल गारी कभी नहीं होता था यहां कभी चोरी पर इसे हो गिया चोरी समझ में नहीं आ रहा है यहां पर और सुबा में उटा थे तो पता चला कि गाड़ी यहां पर नहीं है रात को किसी समय चार बज़े का लमसा में तीन चार बज़े का लमसा में यहां से गाड़ी गाइब हो गई है दो उधर वाज कर रहा था खेस है तो